नमस्कार दोस्तों आपका एक बार फिर्टे स्वागत है मेरे चैनल असान सॉलुशन में आज मैं जो TDL आपको देने जा रहा हूँ इस TDL के मात्यम से आप अपने सेल रेजिस्टर या पर्चेज रेजिस्टर के अंदर GST नंबर के अधार पर आप सर्च कर सकते हैं जैसे ही आप सर्च करोगे GST नंबर के अधार पर तो वो विल अलग से फिल्टर होकर के आपके पास आ जाएंगे चलिए देखते हैं एक बार कैसे होगा यह सब कुछ तो इसके लिए सबसे पहले आपको इस TDL को डाउनलोड करना पड़ेगा डाउनलोड करने के लिए आप मेरी वेबसाइट www.asansolution.in में आईए यहां आपको बारक तुमबर 2018 का TDL मिलेगा TDL का नाम है Find an Invoice by GST Number यहां इस आर्टिकल के नीचे आप देख सकते हैं एक बटन है इस आर्टिकल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिशन में डाल दिया है आप वहां से भी डारेक्ट इस लिंक पर पौहँच सकते हैं और इसको हैं तो इसको डाउनलोड करने के लिए मैं और जैसे मैं क्लिक करूँगा तो यह पेज आपके सामने आपन होगा इसमें आपको यहाँ blue color का बटन है download इस पर क्लिक करना है और इसके बाद यह TDL आपका download हो जाएगा आप देख सकते हैं कुछी दिर में यह TDL कुछ इस तरह से download यहाँ हो जाएगा नीचे की तरफ इसके बाद यहाँ क्लिक करना है और show in folder पर आपको एक बार क्लिक करना है properties में जाएंगे और properties में जाने के बाद security में जाना है यहाँ से यह path दिया हुआ है इसको आपको select करना है select करने के बाद right button क्लिक करेंगे और copy button पर click करेंगे और इसको ok कर देंगे इसके बाद हम tally के अंदर आएंगे और tally में आप यहाँ देख सकते हैं TDLS यहाँ लिखा और F4 बटन प्रेस करना है manage local TDL के लिए और उसके बाद यहाँ नीचे आप TDL का path को copy करेंगे पेस्ट करेंगे control, Alt, V के साथ पेस्ट करेंगे और enter प्रेस करेंगे एक बार और enter देंगे इस तरह से यह TDL आपकी टैली में load हो जाएगा चलिए अब TDL को देखते हैं इस TDL का impact देखने के लिए हम सबसे पहले आते हैं हमारे sale register के अंदर display, accounts books और sale register यहाँ मैं दो मेने का sale register open कर लेता हूँ क्योंकि मेरी ज़्यादा entry नहीं है इसके बाद आपको columnar यहाँ पर columnar करना जरूरी है यहाँ आप columnar करेंगे और यहाँ आप GST, show party GSTN को yes करके इसको accept करेंगे इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ आई screen पर आपको सभी party के GSTN और सभी के बिल दिख रहे हैं यहाँ मेरे कुछ art will है आपके यह संक्या सेकड़ों भी हो सकती है इसके बाद हमें क्या करना है हमें ऐसे बिल चाहिए है ऐसे बिलों की detail चाहिए है जो हमारी state से belong करते हैं यह मेरा state है राजिस्तान और राजिस्तान का state code होता है 08 तो मुझे ऐसे बिल चाहिए हैं जो मेरे राजिस्तान से belong करते हैं तो इसके लिए अब मैं करूंगा एल्ट के साथ F12 यहां आप देख सकते हैं range रेंज में जाने के बाद आप करेंगे voucher बाउचर के बाद यहां लिखेंगे GSTN दोस्तों यह feature add हुआ है इस TDL के मद्यम से यह feature defaultly tally में नहीं होता है GSTN पर आप किलिक करेंगे उसके बाद यहां आप लिखेंगे starting with नीचे नीचे है सबसे पहले starting with और 08 आप यहां डालेंगे डालने के बाद enterprise करेंगे एक बार और enterprise करेंगे तो दोस्तों आपके पास केवल वो ही list सामने आई है जिनके अंदर 08 से 10 number या GSTN नंबर start हो रहा है इसके बाद अगर दोस्तों आपको list चाहिए कि जो unregistered party है उनकी detail आपको चाहिए तो voucher इसके बाद GSTN यहां select करना है इसके बाद आपको choose करना है as empty और एक बार enter और करेंगे तो आपके पास जिन below के अंदर GSTN नहीं है वो detail आजाएगी इसी तरह से एक बार और देखेंगे alt के साथ F12 करना है range पर click करना है voucher के अंदर GSTN select करना है और आपको ऐसे will चाहिए है जो register party को आपने sale किये है केवल वही will आपको filter हो करके आने चाहिए तो as non empty यहां लिखेंगे और enter करेंगे रही है इसी तरह से दोस्तों आप purchase में भी देख सकते हैं इसके लिए purchase register में आकर के same procedure आपको करना है मैंने purchase की कोई entry कर नहीं रखी है तो दोस्तों आपको एक यूडियल कैसा लगा मुझे ज़रूर बताईए और आपकी क्या requirement है मुझे comments में लिख करके भेजिए फिर मिलें नए वीडियो में नए TDR के साथ thank you for watching my video